दोस्तों, स्टॉक मार्केट में Best stocks में इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ये वीडियो पूरा का पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम सात स्टॉक्स के बारे में डिस्कस तो करने ही करने वाले हैं, साथ ही साथ ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे ऐसे स्टॉक्स हमें फिगर आउट करने से जिनमें कि रीसेंट हाई से गिरावट हुई हो और वो फंडामेंटली स्ट्रांग हो, आने वाले समय के लिए हम अपनी पोर्टफोलियो को प्रॉफिटेबल बनाने की राह पर आगे बढ़ा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर स्टॉक मार्केट से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो जैसा कि हमने कहा, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग साथ ही साथ इंफॉर्मेटिव भी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में सात स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ इनमें से एक Penny स्टॉक की कैटेगरी में आता है और लॉजिक के साथ ये डिस्कस करेंगे कि कैसे ऐसे स्टॉक्स हम फिगर आउट कर सकते हैं जिनमें कि रीसेंट मार्केट से गिरावट हुई हो और स्टॉक मार्केट क्रैश की सिचुएशन में ऐसे स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटी बन रही हो। तो वीडियो के यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। अगर हम स्टॉक मार्केट के ओवरऑल सिचुएशन की बात करें, लेटेस्ट करंट सिचुएशन की, तो यहाँ पे देखिए तो पिछले एक महीने में 20% की यहाँ पे हमें पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। वहीं पे पिछले एक महीने में साढ़े पाँच परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न्स, लेकिन ध्यान दीजिए तो जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है साढ़े तेईस के आसपास आ चुका है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर 25 के ऊपर चला जाता है तो ये बहुत रिस्की जोन में हमारे स्टॉक मार्केट को ले जाता है और वहाँ से एक बड़े गिरावट की संभावना होती है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि स्टॉक मार्केट में आने वाले समय में गिरावट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि 25, 26, 27 ये डिपेंड करता है ओवरऑल करंट अर्निंग्स और करंट प्राइसेस के ऊपर। तो यहाँ पे आने वाले कुछ दिन डिसाइड करेंगे कि हमारा स्टॉक मार्केट हमें करेक्शन दिखाता है या नहीं, ठीक है। चलिए, स्टॉक मार्केट में ये सब सीखने के लिए हमारा एप्लीकेशन हमने लॉन्च कर दिया है S4R, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। दस हज़ार से ज़्यादा ऑलरेडी डाउनलोड्स हो चुके हैं और यहाँ पे हम आपको सिखाते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में डिटेल में। यहाँ पे हमने एक कोर्स भी लॉन्च कर रखा है, रिसेंटली हमने लॉन्च किया जिसको, उसमें चैप्टर वन हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया, चैप्टर टू हम जल्दी अपलोड करने वाले हैं, जनवरी 2024 तक चैप्टर टू वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे खास बात इसकी ये है कि इसमें जितनी भी वीडियोस हम ऐड करते जाएंगे उस सारी वीडियोस का एक्सेस आपके पास रहेगा, सारे चैप्टर्स का एक्सेस आपके पास रहेगा और इसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। तो जनरली जो कोर्सेस यहाँ पे आपके पास देखने को मिलते हैं उनमें एक एक्सपायरी टाइम होता है, यानी कि पंद्रह दिन के अंदर कंप्लीट कर लो, एक महीने के अंदर या छः महीने के अंदर कंप्लीट कर लो, फिर आपके पास उसका एक्सेस नहीं रहेगा। तो यहाँ पे इस कोर्स का एक्सेस आपके पास हमेशा रहेगा, ठीक है। तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक्स और डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए, आरती इंडस्ट्रीज यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो Aarti industries limited recent high अगर हम देखें तो करीब करीब ग्यारह सौ दस रुपये के आसपास था, रिसेंट लो यहाँ पे चार सौ छियालीस रुपये के आसपास था, राइट। अब 1140 से 446, ये आपको देखने में लग रहा होगा कि बड़ी गिरावट है, बड़ा डिस्काउंट है, लेकिन स्टॉक मार्केट में बड़ी गिरावट, बड़ा डिस्काउंट जनरली ट्रैप के रूप में देखा जाता है। तो ऐसे में हमें ये देखना जरूरी हो जाता है कि जिस स्टॉक में गिरावट हुई है रिसेंटली बड़ी, उसका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड कैसा रहा है और क्या वो वाकई में फंडामेंटली स्ट्रांग है या नहीं। देखिए, इसको समझाने के लिए एक क्रिकेट से रिलेटेड एग्जांपल देते हैं। क्रिकेट में दो प्लेयर्स हैं और दोनों प्लेयर्स ने डबल सेंचुरी मार रखी है। एक प्लेयर ने डबल सेंचुरी मारी है 200-250 मैच खेलने के बाद और उनका ऑन एन एवरेज रहा है केवल 10-15 का, यानी कि 10-15 रन वो बनाते हैं हर मैच में और उन्होंने रिसेंटली 200 रन बनाए। और वहीं पे दूसरे प्लेयर जो है उनका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा था और उन्होंने 50वें मैच में अपने 200 रन बनाया था। करंटली वो 120 मैच खेल चुके हैं और वो लिटरली हर 4-5 मैच में सेंचुरी बनाते हैं। तो ऐसे में आप किस प्लेयर के साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे? देखिए, यहाँ पे दोनों प्लेयर्स ने डबल सेंचुरी बना रखी है, राइट। बट जो हमारा दूसरा प्लेयर है जो कि मिस्टर कंसिस्टेंट है, ऐसे स्टॉक्स अगर हम फिगर आउट करते हैं और उनमें गिरावट पे इन्वेस्टमेंट करते हैं जबकि उनकी फॉर्म जो है खराब होती है, तो हमें रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अब यहाँ पे कैसे ये मिस्टर कंसिस्टेंट की कैटेगरी में आते हैं स्टॉक्स, ये पता करने के लिए हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं। तो आगे हम एक किसी पर्टिकुलर स्टॉक का फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे। यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि इस स्टॉक ने आपको हमेशा एक अच्छा खासा रिटर्न्स दिया, राइट, और इसमें अब ये बड़ी गिरावट हुई है, राइट। तो अब यहाँ पे ये हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो जो अगली कंपनी है हैप्पीएस्ट माइंड्स टेक। अब यहाँ पे तीन सौ रुपये से करीब करीब पंद्रह सौ रुपये तक हमें अप्रिसिएशन दिखाया, राइट। अब एक बार ये प्रूव कर चुका है अपने आप को, यानी कि फाइव एक्स रिटर्न्स दे चुका है, तो इसमें अगर फिफ्टी सिक्सटी परसेंट की गिरावट हो जाती है तो ये मिस्टर कंसिस्टेंट के फॉर्म में आ जाएगा हमारे लिए, मिस्टर कंसिस्टेंट की कैटेगरी में आ जाएगा, राइट। अब ऐसे में ये गिरावट यहाँ पे, ये जो डिस्काउंट मिल रहा है यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे लिया जाएगा, ना कि सेकंड कैटेगरी वाले बैट्समैन के रूप में, जहाँ पे उसने 200 रन काफ़ी लंबे समय के बाद बनाए और उसका एवरेज भी खराब रहा है, ठीक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑसम ऑक्सीलेटर के पास नीचे है, आरएसआई यहाँ पे एक बाइंग जोन इंडिकेट करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में। तो जो अगला स्टॉक है वो है जुबिलेंट फूडवर्क्स लिमिटेड। अब जुबिलेंट फूडवर्क्स में देखिए गिरावट हुई है इनमें भी। 2018 में तीन सौ बारह रुपये से ये प्राइस गया था दो सौ अठारह रुपये तक। 2015 में ये प्राइस दो सौ रुपये के आसपास से गया था सीधे सीधे सतहत्तर रुपये के आसपास। तो इनमें बड़ी गिरावट हुई है। बड़ी गिरावट होने के साथ ही साथ इन्होंने अपने आप को एक दो तीन ये रिसेंटली चार पाँच बार प्रूव किया है। तो ऐसे स्टॉक्स जो कि गिरावट के बाद डबल सेंचुरी मान रहे हैं, तो ऐसे स्टॉक्स में जो रीसेंट गिरावट हुई है ये हमारे लिए फ्यूचर के लिए डबल सेंचुरी पे सवार होने का एक अच्छा खासा ऑप्शन हो सकता है। तो यहाँ पे ऐसे में अगर जुबिलेंट फूड वर्क्स के फंडामेंटल्स अच्छे हुए तो हमारे लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। ठीक है, ऑल कार्गो लिमिटेड, अब यहाँ पे ऑल कार्गो में देखिए 2018 में तिरपन रुपये से हमें गिरता हुआ ये पंद्रह रुपये के आसपास गया और उसके बाद से पंद्रह रुपये से यहाँ पे देखें तो करीब करीब आठ गुना नौ गुना रिटर्न्स देता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये हम कह सकते हैं कि इसने अपने आप को प्रूव किया और प्रूव करने के साथ ही साथ रिसेंट यहाँ पे गिरावट भी देखने को मिल रही है। तो अगर इसके फंडामेंटल्स अच्छे हैं तो ये गिरावट जो ताज़ा ताज़ा गिरावट है हमारे लिए अपॉर्चुनिटी हो सकती है। खासतौर पे ऑसम ऑक्सीलेटर के पास नीचे बन रहा है, आर एस आई यहाँ पे एक ओवरसोल्ड जोन इंडिकेट कर रहा है और रिसेंटली इन्होंने बोनस शेयर भी इशू किया था, उसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। तो जनरली बोनस शेयर्स होते हैं, स्टॉक स्प्लिट्स होते हैं, कंपनियों में स्टॉक के प्राइसेस में गिरावट होती है, लेकिन अगर वो कंपनियां अच्छी होती है, फंडामेंटली स्ट्रांग होती हैं, तो ऐसे इवेंट्स हमारे लिए अपॉर्चुनिटी होते हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं आई यू एल सी पी के बारे में। I U L C P यहाँ पे 2016 में करीब करीब एक सौ सत्तर रुपये के आसपास से उनचास रुपये तक गया। फिर 2019 में दो सौ ग्यारह रुपये से यहाँ पे करीब करीब एक सौ इकसठ रुपये के आसपास गया। उसके बाद से नौ सौ रुपये के आसपास तक गया। और यहाँ पे करंटली देखें तो ये जो नौ सौ रुपये के आसपास से ये जो गिरावट हुई थी, ये गिरावट एक डिस्काउंट के तौर पे देखी जाएगी। अब ऐसे स्टॉक्स में हमें ये नहीं देखना होता है कि जब डिस्काउंट मिल रहा है तो हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी है। हमें कई सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को भी ध्यान में रखते हुए डिसाइड करना होता है और स्ट्रैटेजी के साथ डिसाइड करना होता है कि हमें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं। अब हो सकता है आई यू एल सी पी में ये जो गिरावट हुई है, गिरावट किन्हीं नेगेटिव कारणों की वजह से हुई हो, कोई स्कैम हुआ हो या कोई फ्रॉड हुआ हो, तो ऐसे अगर हमें पता चलता है कि गिरावट उसकी वजह से हो रही है तो ऐसे स्टॉक्स को हमें अवॉइड करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आई एल सी पी में एक अच्छी खासी डिस्काउंट मिल रही है, ऑसम ऑक्सीलेटर के पास नीचे है, आर एस आई यहाँ पे हालांकि कह सकते हैं कि एक नो बाइंग जोन में, but all in all long term के लिए अच्छा स्टॉक साबित हो सकता है, यहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है रिसेंट गिरावट। अब ऐसे में हम समझते हैं कि ऑल कार्गो जो हमने डिस्कस किया था उसके फंडामेंटल्स कैसे हैं। तो देखिए कंपनी आपको कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट कर रही है, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से भी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रहा है, ग्राहम नंबर के आसपास अभी भी मिल रहा है, ग्राहम नंबर से बहुत ज़्यादा दूर नहीं भागा है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट हालांकि सत्रह सौ करोड़ का है बट डेट टू इक्विटी 0.68 है, डेट की वजह से फेलियर के चांसेस कम है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से लग रहा है ओवर वैल्यूड है, but industry price to earning ratio के हिसाब से अभी भी आपको एक अंडर वैल्यूड दाम पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो 52 वीक्स हाई के आसपास मिल रहा है।
ऐसे में लग रहा होगा कि यार 52 वीक्स हाई के आसपास है, बाई क्यों करूँ, लेकिन आप ध्यान दीजिए तो रिसेंट हाई से आपको अभी भी एक डिस्काउंट देता हुआ दिखाई दे रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक, और प्राइस टू अर्निंग रेशियो अभी भी बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड नहीं है, ग्राहम नंबर के हिसाब से अभी भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। तो स्टॉक मार्केट में हमारे पास मार्जिन ऑफ सेफ्टी का क्वेश्चन होना चाहिए। मार्जिन ऑफ सेफ्टी के तहत हम स्टॉक्स को तब बाय करें जबकि उनका करंट प्राइस अपने ग्राहम नंबर से कम दाम पे ट्रेड कर रहा हो, तो ऐसे में हमें रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये सब बातें हम कैलकुलेटिव वे में डिसाइड कर सकते हैं इस्तेमाल करते हुए, और based on calculative decision making strategies हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमें कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ऐसे स्टॉक्स में। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो ओवरऑल रेवेन्यू है ईयर ऑन ईयर आपको ग्रो होते हुए दिखाई दे रहे हैं, profitability year on year grow होते हुए दिखाई दे रहे हैं, और 2022 टू 2023 इसके लिए बहुत ही बेहतरीन ईयर था जिसमें एक अच्छा खासा प्रॉफिटेबल कंपनी साबित हुई ये पर्टिकुलर कंपनी ओवरऑल। ठीक है, और वहीं पे कैश फ्लो की बात करें तो फ्री कैश फ्लो आप यहाँ पे देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर आपको जो फ्री कैश फ्लो है वो पॉजिटिव देखने को मिला। हालांकि 2020 में के पहले ये नेगेटिव फ्री कैश फ्लो के पास साथ चल रही थी। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि कंपनी के पास सरप्लस कैश फ्लो है और ऐसे में कंपनी फोकस कर सकती है अपने ओवरऑल ग्रोथ पर। यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें ऑल कार्गो लॉजिस्टिक्स की, तो 69% के आसपास यहाँ पे प्रमोटर्स हैं, 16% के आसपास पब्लिक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं करीब करीब 13-14% के आसपास आपको इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। किसी भी कंपनी में अगर 40-50% ज़्यादा प्रमोटर्स हैं, उसमें प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं हो रखी है और 15-20% से ज़्यादा उसमें इंस्टीट्यूशंस हैं यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो ऐसे में बिना किसी फंडामेंटल एनालिसिस के या बिना किसी फाइनेंशियल एनालिसिस के हम इन्वेस्टमेंट करने का डिसाइड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखें तो फंडामेंटल्स इसके स्ट्रांग लग रहे हैं, साथ ही साथ रिसेंटली एक डिस्काउंट प्राइस पे भी मिल रहा है, लेकिन 14% के आसपास इसमें इंस्टीट्यूशंस हैं और यहाँ पे देखें तो हमारे म्यूचुअल फंड्स और डी I Is कम मात्रा में इन्वेस्टेड है। ऐसे में एफ I Is पे हम ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे दो सब कुछ अच्छा दिख रहा है हमें ऑल कार्गो का, दो हमें दिख रहा है कि आने वाले समय में इसके बिजनेस सेगमेंट में ग्रोथ भी है, बट अपनी पोर्टफोलियो का ऐसे स्टॉक्स में 3 4 5% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। ठीक है, चलिए ऑल कार्गो ने जैसे कि हमने रिसेंटली बात किया था थ्री टू वन की रेशियो का बोनस शेयर भी अनाउंस किया था, जिसका कि एक्स डेट 2 जनवरी 2024 था, यानी कि कल के दिन यहाँ पे जो प्राइसेस हैं वो आपको एडजस्ट होके ट्रेड होते हुए दिखाई दिए। ठीक, चलिए अब यहाँ पे हेरानबा की बात करते हैं। तो देखिए हेरानबा में आठ सौ चौरानबे रुपये से प्राइसेस गए दो सौ चौरासी रुपये तक। अब ये जो हमारी है क्रिकेट की दूसरी कैटेगरी है, राइट, आते ही 50% से ज़्यादा का डिस्काउंट, यानी कि अभी ये लॉन्च हुए ही हैं, अभी इन्होंने डेब्यू किया ही है और ये परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दे पा रहे हैं। 200 रन बनाने की तो दूर की बात, यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दे पा रहे हैं। तो ऐसे में अगर ये 200 रन बना भी देते हैं तो क्या हम इन पर ट्रस्ट कर सकते हैं? आप सवाल का कमेंट्स में जवाब जरूर से जरूर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे फंडामेंटल्स देखना इनका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए हेरानबा में कंपनी आपको कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट करिए, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए बेटर है, ग्राहम नंबर से ज़्यादा दूर नहीं है, रिटर्न ऑन इक्विटी चौदह percent, return on capital employed बेहतरीन है, डेट बिल्कुल ना के बराबर है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से कह सकते हैं अंडर वैल्यूड है, पीजी रेशियो के हिसाब से थोड़ा सा ओवर वैल्यूड देखने को मिल रहा है, फेस वैल्यू यहाँ पे दस का आने वाले समय में स्टॉक स्प्लिट हो सकता है। ध्यान दीजिए तो 52 वीक्स हाई से थोड़ा डिस्काउंट में मिल रहा है, लेकिन all in all recent high से आपको एक बहुत अच्छे डिस्काउंट में मिल रहा है। तो ऐसे में फंडामेंटल्स बहुत ख़राब नहीं है, फंडामेंटल्स इसके अच्छे हैं, जो गिरावट हुई है वो हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है, खासतौर पे अगर इसके बिजनेस सेगमेंट में हमें ग्रोथ का स्कोप दिखता है। तो बिजनेस क्या करती है कंपनी, आने वाले समय में उस बिजनेस सेगमेंट में क्या ग्रोथ का स्कोप है, ये हमें पता करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ऐसे में ये पता करिए कि ये कंपनी कर क्या रही है, इसके बिजनेस सेगमेंट पे क्या ग्रोथ का स्कोप है और जो ओवरऑल सेक्टर है वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो अगर ओवरऑल सेक्टर ही नहीं परफॉर्म कर रहा है केमिकल का, तो ऐसे में हमारे लिए ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। जो पर्टिकुलर गिरावट हुई है ये हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पे ध्यान दें तो देखिए हेरानबा में सितंबर 2023 में आपको कोई भी इंस्टीट्यूशंस देखने को नहीं मिल रहे हैं। जो दिसंबर 2022 में थोड़े बहुत इंस्टीट्यूशंस थे वो भी चले गए, हालांकि प्रमोटर्स ने अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ाई है, लेकिन यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस ना के बराबर देखने को मिले। तो ऐसे स्टॉक्स जहाँ पे इंस्टीट्यूशंस नहीं हों, फंडामेंटल्स चाहे अच्छे हों, चाहे उनमें 50-60% की रिसेंट गिरावट हो चुकी हो, ऐसे स्टॉक्स में हमें अपनी पोर्टफोलियो का डेढ़ दो परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, तीन परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। तो ये सब एग्जाम्पल्स के जरिए मैं डिस्कस क्यों करता हूँ, ताकि आप सीखें। अब यहाँ पे सात स्टॉक्स हम डिस्कस कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि सात के सातों हम रिकमेंड कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं होती है, एक भी रिकमेंडेशन नहीं होती है जो भी हम स्टॉक डिस्कस करते हैं। हम आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीखें और प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सके। देखिए स्टॉक मार्केट में हज़ारों प्रोबेबिलिटीज़ हैं, उन हज़ारों प्रोबेबिलिटीज़ के बारे में हमें पता होना चाहिए और वो पता तभी हमें हो सकते हैं जब हमें स्टॉक मार्केट की एक्सपीरियंस होती है। तो कभी-कभी क्या होता है कि हम स्टॉक को बाई कर लेते हैं, स्टॉक फंडामेंटली वीक रहते हैं और वो 50% 60% भाग जाते हैं, और किसी ने अगर कह रखा है कि इसके फंडामेंटल्स वीक हैं तो आप सोचने लगते हैं कि यार इन्होंने तो गलत बताया। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, स्टॉक मार्केट में गलत सही कोई भी नहीं होता है, बस जिसके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है वो मार्जिन ऑफ सेफ्टी का सही इस्तेमाल करते हुए स्टॉक मार्केट में प्रॉफिटेबल ज़रूर से ज़रूर रहता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में बात करते हैं, ट्राइडेंट लिमिटेड। ट्राइडेंट देखिए 2017 में करीब करीब बारह रुपए से ये गिरता हुआ चार रुपए पे आया। तो इसमें एक बार यहाँ पे गिरावट हुई थी और उसके बाद से चार रुपए से इसने अपने आप को प्रूव किया, करीब करीब सत्तर रुपए के आसपास गए। यहाँ पे पंद्रह सोलह गुना रिटर्न्स इसने दिया। अब ग्यारह रुपए से गिरने के पहले इसने एक अच्छा खासा रिटर्न्स दिया था, यानी कि ये मिस्टर कंसिस्टेंट की कैटेगरी में आ जाता है, राइट। अब इस कंपनी में अगर ये गिरावट हो रही है तो ये गिरावट हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी है या नहीं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आरएसआई हालांकि नोट रेड जोन में है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अगर इसके फंडामेंटल्स अच्छे हुए तो क्या ये बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती? सिंपल सी लॉजिकल बात, अगर फंडामेंटली स्ट्रांग है और कंपनी का पास ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है तो हमारे लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जरूर से जरूर होती है। ठीक है, तो ये सब बातें हम आपको सिखाएंगे अपने एप्लीकेशन के कोर्स में। एप्लीकेशन में यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको और S4R आप नाम से आप सर्च करिएगा और यहाँ पे चैप्टर टू की वीडियो जल्द ही आने वाली है। जनवरी 2021 में आपको चैप्टर टू की वीडियोस मिल जाएंगी। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, उसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर की किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता हमारे वीडियोज़ में कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते रहिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सकें।